नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूं सभी साथी स्वस्थ और मस्त होंगे। साथियों, आज के इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करने वाले हैं कि जलवायु परिवर्तन एक बड़ा संकट, यानी जलवायु परिवर्तन जिस तरीके से देखे जा रहे हैं लगातार, वह पूरी दुनिया के लिए एक बड़ा संकट पैदा कर सकते हैं। अगर इसमें बात करें तो देखो, तेजी से शिफ्ट हो रहा है मानसून, यानी इसमें आज हम बात करेंगे आईटीसीजेड वाले पार्ट की कि वह तेजी से उत्तर की तरफ शिफ्ट क्यों हो रहा है, आईटीसीजेड क्या है, आईटीसीजेड का फॉर्मेशन किस प्रकार से होता है, क्या भारतीय, क्या भारत के लिए बड़ा संकट, यानी अगर ये इस तरीके से यहां पे अगर देखें तो ये मानसून अगर उत्तर की तरफ शिफ्ट होता है तो क्या भारत के लिए कोई बड़ा संकट हो सकता है या फिर अन्य देशों के लिए बड़ा संकट हो सकता है। इस वीडियो के अंदर हम इसका सटीक विश्लेषण करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं देखो इस मुद्दे की। देखो, जलवायु परिवर्तन की वजह से उत्तर की ओर शिफ्ट हो जाएगी उष्णकटिबंधीय वर्षा, यानी देखो वैज्ञानिकों के मुताबिक बारिश में होने वाला यह बदलाव भूमध्य रेखा के आसपास के क्षेत्रों में कृषि और अर्थव्यवस्था पर गहरा असर डालेगा। यानी इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि जलवायु परिवर्तन की वजह से किस प्रकार से यह जो आईटीसीजेड वाला क्षेत्र है वो आपके उत्तर की तरफ शिफ्ट हो रहा है। देखो, ये अभी जो है आपके यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया यानी कैलिफोर्निया के वैज्ञानिकों ने अभी एक रिपोर्ट प्रस्तुत की है, उसमें क्या कहा गया है, देखो जलवायु से जुड़े खुलासा किया है कि अनियंत्रित कार्बन उत्सर्जन आने वाले दशकों में उष्णकटिबंधीय वर्षा को उत्तर की ओर शिफ्ट होने के लिए मजबूर कर सकता है। यानी जिस प्रकार से आप देखेंगे कि कार्बन उत्सर्जन की दर लगातार बढ़ती हुई जा रही है, वह कहीं ना कहीं जो है अब आने वाले समय में जो उष्णकटिबंधीय यानी आईटीसीजेड है उसको प्रभावित कर सकता है। अब देखो, वैज्ञानिकों के मुताबिक बारिश में होने वाला यह बदलाव भूमध्य रेखा के आसपास और अर्थव्यवस्था पर गहरा प्रभाव डालेगा। कृषि और अर्थव्यवस्था पर देखा जाए तो इसका असर भारत में भी बारिश पर पड़ेगा। अब किस प्रकार से पड़ेगा वह एक बार जो थोड़ा सा चर्चा हम इसके अंदर कर लेते हैं। देखो, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं, देखो ये थोड़ा सा स्ट्रक्चर आप देखिएगा कि पृथ्वी जो है यहां पे देखो ये सूर्य है और सूर्य के चारों ओर पृथ्वी लगातार क्या कर रहा है, चक्कर लगा रहा है। आप देखेंगे कि यहां पे अगर बात करें इस सूर्य की तो सूर्य की किरणें जहां पर सीधी पड़ती हैं, जहां पे सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं वहां पे आईटीसीजेड का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है, याद रखना। अब साल में कंडीशन ये होती है कि दो बार देखो, एक तो आप देखेंगे 22-23 सितंबर के आसपास, वहीं 20-21 जून के आसपास जो डेट मैंने यहां पे दो बताई है, इनमें जो होता है वह सूर्य होता है भूमध्य रेखा के ऊपर, यानी भूमध्य रेखा पर इस समय सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं। वहीं पे अगर बात करते हैं दिसंबर की, तो दिसंबर माह में जो है सूर्य की जो सीधी किरणें पड़ती हैं वह पड़ती हैं मकर रेखा पर।
अगर एक कंडीशन और देखी जाए कि यहाँ पे जून माह की और विशेषकर 21-22 जून की कंडीशन देखें तो उस समय जो कर्क रेखा वाला भाग है वहाँ पे सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं। अब जहाँ पे सूर्य की किरणें सीधी पड़ रही हैं वहाँ पे आईटीसीजेड का फॉर्मेशन हो रहा है। अब जरा इस आईटीसीजेड को हम देख लेते हैं। देखिएगा अगर आईटीसीजेड की बात की जाती है तो देखिएगा आईटीसीजेड का मतलब होता है, यहाँ पे देखो इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जन जोन, यानी ये एक तरीके से ऐसा क्षेत्र होता है जहाँ पे टेम्परेचर तो हाई होता है लेकिन एयर प्रेशर क्या होता है, लो होता है। अब ये आईटीसीजेड देखो, अगर आप बात करें जनवरी माह की तो जनवरी माह में यह जो है दक्षिणी गोलार्ध की तरफ आपको थोड़ा झुका हुआ दिखाई देगा। और अगर बात करें जुलाई की, अगर वर्तमान कंडीशन की बात करते हैं तो वर्तमान में ये आईटीसीजेड वाला जो भाग है यह देखो मध्य भारत को कवर कर रहा है। इसके अलावा ये अफ्रीका हो गया, दक्षिण अमेरिका, और ये जो उत्तरी अमेरिका का दक्षिणी भाग है उस वाले रीजन को क्या कर रहा है, यहाँ पे आपके प्रभावित कर रहा है। अब ये आईटीसीजेड भी बहुत सारे कारकों की वजह से क्या होता है, प्रभावित होता है। अगर उसमें मेजर कारक की बात करते हैं तो ये ओशियन करेंट्स आप देख रहे होंगे, जैसे ये पेरू की ठंडी जलधारा, ये भी कहीं ना कहीं आईटीसीजेड को क्या करता है, प्रभावित करता है। इसके समकक्ष अगर आप देखें यहाँ पे ये ऑस्ट्रेलियन करंट है, यहाँ पे इसके अलावा देखो ये अगलुहास वाला भाग है, इसके अलावा ये ब्राजीलियन करंट है, तो ये सारी के, ये बेंगुला वाला भाग है, तो ये सारे के सारे जो ओशियन करंट्स हैं ये कहीं ना कहीं आईटीसीजेड को क्या करते हैं, लगातार प्रभावित करते हैं। बेसिकली आईटीसीजेड का जो निर्माण होता है वह आपको ध्यान रखना है विषुवत रेखीय क्षेत्र में होता है, ध्यान रखना। और ये आईटीसीजेड जो है यह सूर्य की स्थिति के साथ साथ अपनी स्थिति को उत्तर व दक्षिण की तरफ क्या करता रहता है, शिफ्ट करता रहता है। तो ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं चिंता का विषय है। अब चिंता का विषय क्यों है, देखो ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यह है कि बारिश में यह बदलाव क्यों हो रहा है। इसके कारणों पर प्रकाश डालते हुए शोधकर्ताओं ने जानकारी दी है कि उत्तर की ओर बारिश का यह बदलाव बढ़ते उत्सर्जन के कारण वातावरण में हो रहे जटिल परिवर्तनों की वजह से होगा। वायुमंडल में होते जटिल बदलाव अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र के गठन को प्रभावित कर सकता है। यानी ये जो लगातार आप देखेंगे कि कार्बन उत्सर्जन की दर लगातार बढ़ रही है, उसकी वजह से यहाँ पे ये आईटीसीजेड वाला जो एरिया है ये कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा प्रभावित हो सकता है। अब इससे प्रभावित होने से क्या होगा कि जो भारत वाला क्षेत्र है, अब देखो इसमें ध्यान रखना, भारत वाला जो क्षेत्र है वहाँ पे विशेषकर वर्षा वाला जो क्षेत्र है वो प्रभावित होगा, क्योंकि आज आप देखेंगे भारत के अंदर जो एग्रीकल्चर वाला पार्ट है, एग्रीकल्चर वाले पार्ट में सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट अगर कोई फैक्टर काम करता है तो वह मानसून करता है, क्योंकि भारत के अंदर एग्रीकल्चर को जो है मानसून का जुआ कहा जाता है। आज भारत की लगभग 60% से अधिक जनसंख्या आप प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से देखें तो वह किसके ऊपर निर्भर है, कृषि के ऊपर निर्भर है। अगर ये वर्षा वाला सेगमेंट यहाँ से प्रभावित होता है तो कहीं ना कहीं भारतीय अर्थव्यवस्था पर इसका एक नकारात्मक प्रभाव देखने को मिल सकता है। यह मौसम के इंजन के रूप में काम करता है। कौन काम करता है मौसम के इंजन के रूप में? तो मौसम के इंजन के रूप में जो काम करता है वह आईटीसीजेड वाला करता है। कैसे काम करता है जरा एक बार उसको भी हम लोग देख लेते हैं। देखिएगा यहां पे थोड़ा ध्यानपूर्वक देखना इस चीज को। अगर यहां पे बात करें ये वाला भाग, अब जैसे यहां पे हम बात कर रहे हैं इस भारत वाले भाग की, ये भारत वाला भाग, अब इस भारत वाले भाग को देखिएगा, यहां पे अगर आप देखेंगे तो ये बिल्कुल मिड भारत वाला भाग है, यानी जहां पे कर्क रेखा है। अब कर्क रेखा पे आप देखेंगे कि जून जुलाई के आसपास सूर्य की स्थिति यहीं पर होती है, तो यहां पे टेम्परेचर हाई है और एयर प्रेशर क्या है, लो है। जबकि इसके विपरीत जो ये सागरीय क्षेत्र है, सागरीय क्षेत्र है, यहां पे टेम्परेचर लो और एयर प्रेशर क्या है, हाई है। तो जहां पे आईटीसीजेड उपस्थित होता है वहां पे हाई टेम्परेचर लो प्रेशर की स्थिति होती है। इस कारण ये जो सागरीय हवाएं हैं ये यहां से हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलेंगी और अपने साथ नमी लाने के कारण ये इन एरियाओं के अंदर क्या करवाती हैं, वर्षा करवाती हैं। तो ध्यान रखना यहां पे जो आईटीसीजेड वाला जो क्षेत्र है वह एक तरीके से यहां पे इस मानसून के अंदर जो है आपके इंजन का काम करता है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो दुनिया में होने वाली करीब एक तिहाई बारिश की वजह बनता है। यानी अगर आप दुनिया में देखेंगे तो आईटीसीजेड की वजह से लगभग एक तिहाई वर्षा होती है। विशेषकर देखो बता दें कि उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र आईटीसीजेड भूमध्य रेखा के आसपास का क्षेत्र है, जहां उत्तर और दक्षिणी गोलार्ध में आने वाली व्यापारिक हवाएं एक दूसरे को काटती हैं। इन क्षेत्रों में सबसे बड़ी विशेषता जो है आपकी बढ़ती हवा है, जिससे बादल बनते हैं, ध्यान रखना, और बारिश होती है। क्योंकि आप देखेंगे कि जो विषुवत रेखीय क्षेत्र है वहां पे लो टेम्परेचर जोन का क्षेत्र होता है, सॉरी आपके लो प्रेशर का जोन होता है, जैसे शांत वायुदाब की पेटी कहते हैं। अब यहां पे दोनों तरफ से व्यापारिक पवनें जो है आपके यहां पर टकराकर ऊपर उठती हैं, जिससे वो हवाएं गर्म होकर वहां पे संवहनी धाराओं के रूप में क्या करवाती हैं, वर्षा करवाती हैं। दूसरा अगर आप देखेंगे तो विषुवत रेखा के आसपास जो है ना वह आपके एग्रीकल्चर वाला जो है वह विशेष रूप से जो है आपके सेगमेंट यहां पे देखने को मिलता है। अब देखो कृषि अर्थव्यवस्था पर पड़ सकता है भारी असर। वैज्ञानिकों के मुताबिक भूमध्य रेखा के आसपास के क्षेत्रों में जैसे मध्य अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और प्रशांत द्वीप समूह सबसे ज्यादा प्रभावित होंगे। इन क्षेत्रों में कॉफी, कोको, पाम ऑयल, केला, गन्ना, चाय, आम, अनानास जैसी महत्वपूर्ण फसलें उगाई जाती हैं। यानी यहाँ पर मीठे और रसदार फलों की क्या होती है, खेती होती है, उससे बहुत ज्यादा क्या है प्रभाव आपको देखने को मिल सकता है। तो इस बढ़ते आपके जलवायु परिवर्तन के कारण कहीं ना कहीं अब आने वाले समय में जो है आईटीसी जेड वाला क्षेत्र भी प्रभावित होता हुआ दिख रहा है। इसलिए हमें जो है क्लाइमेट चेंज के प्रति जो है थोड़ा एक्टिव होना पड़ेगा, चीजों को सुधार करना होगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है क्लाइमेट से रिलेटेड एक अन्य और महत्वपूर्ण वीडियो की चर्चा करेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, बाय बाय, टेक केयर।